कुणों कामना ओशा है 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 हदराबाद में छूसरीटार बस आउन्स खाती हम आएल बनी que जितना से जितना हों सके रुबस आपे मदद कर योगजागर ताकि योग बच्चा जल्दी से ठीक हो कि हमने के बीच में ख payment जुरू करते हैं और हम एक खाती लाइब आई बनी कि हम जतना कंपणी के गाना दिहीं ले अदेता नहीं सबसे रिक्वेस्ट दिहे बाद कि रवो लोग इन हमार पेमेंट कौम का दीचा है मत दी तकि उगाना के पैसा है आयांस के खाता में डाल दी उनका बापा के खाता में डाली है ताकि उनका के जादा से जादा मदद हो सके ऐसे जे एक बात के खुशी भी वह हमके कि जो आज तक ले कलकार बंदू से आज तक ले कि हूँ मदद ना करता ला कौनों भी आपता में कि हूँ कही ना जाता ला लेकि आज अपना कलकारन पर गर्व होता हमके कलकारन तर खूशी भी होता कि हर कलकार आ जे कुछ कलकार हर कलकार तण इक चाहरा. लेकि जिए भी फिरी भा जे बिहार में बादी हम हूं रहती तछ यह दौकि हमारा टीम से जितना भी हो सकता हम मादद करते हो grateful कमद करते हुआ नियुक्त, लेकि हम चाहता हैं कि हमारा कमपणी नहीं तो 25 से 25 को कमपणी वा, वो कमपणी से रिक्वेस्ट करता हैं कि आप हमें गाना अकप ऐसा दीजिये, मत दीजिये, लेकि उस बच्चे का मदद करिये, ताकि वो हमारे घर का बच्चा है, हमारे बिहार का बच्चा है, और हमारा दै मतलब नहीं इसलिए मैं चाहता हूं और मैं कुछ कलकार बंदू अपने जो भाई हैं उनको भी धीर सारा सुख कावना देना चाहता हूं को इस मोहम को चलाए वो और इसे हद तक लेकर गए कि आज सब लोग मदद कर रहे हैं उस मीडिया कर परभारी मेडिया के जितने भी पर बाते पहुंची और उस बचे का मदद हो रहा है और मैं फिर से इक पर कह रहा हूं अपने कमपणी मालिकों से कि आप लोग लेज उस बचे का मदद करिए क्योंकि हम सबका बच्चा है वह नयंस का जो अंस है हमारे सब के अंदर है और मैं अपने भायों से कहना चाहता हूँ जो हमारे संगीत से तर से जुड़ा है कि आप कुछ जैसे वे कि आप गाना गार है गाना गाने से वो बच्चा नहीं बचेगा हमें उसका मदद करना पड़ेगा कि गाना का रहे हैं इसका पैसा हम सारा यूटूब से जो आएगा उपैसा हम उस बच्चे के मदद के लिए देंगे। जी नहीं। अब छे महीना यूटूब के बाद पैसा आई था निवता के आटा वला कामबा कि निवता के आटा आई था पुरी पाकित लिहित लोख तो छे महीना तक बच्चा वेट नहीं करेगा क्योंकि उसकी बिमारी बहुत भैंकर भाइवाना है बहुत हलकी नहीं है कि उच्छे महीना बरदास कर पाएगा तो आप वो गाना ना गाके आप कोई लोग इत गाई है देभी इत गाई है जट गाई है गाके आप कमपनी को बेज कर और उस पेमेट को डोनेट कर दीजिए उस बच्चे के लिए उस बच्चे का हेल्फ हो जाएगा तो तुरंत हेल्फ की जरूरत है हमें गाना गाके छे मेना वेट तो कोई नहीं करेगा ना तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये खड़ी जो है हम सब को एक जुट होके और बड़ी खुसी हो रही है कलकार बंदू हो से मुझे बहुत सच में बहुत खुसी हो रही है कि हमारे सुरुआत में आप लोगों ने इतना मदद तो नहीं किया तो लेकि आज हर आदमी उस मदद के तरफ जा रहा है ये बड़ी अच्छी बात है कि बीचार धरा बदल रहे हैं समाज के और सब को बदलना चाहिए मेरे काने का मतलब कि हम सबका दई तो बनता है ये कलकार बंदू हो चाय जो भी हो वो बनता भी है जनता के आसरबाद और प्यार से और उसी जन्ता में से हो एक बच्चा है हमारा, कि उसके माबापने भी हमें कभी प्यार दिया है, देते हैं, तो हमारा भी दोईते बनता है कि उसकी दुख और सुक में साथ रहे हैं, तो इसलिए मैं चाहता हूं कलकार बंदू से खास करकर कि गाना गाके बेचिए ना, आप दो लाक में बेशते हैं, तीन लाक में बेशते हैं, या पांच लाक यादा जुतने में बेशते हैं, आप भी बेश कर तुरंट उससे के लिए हैल्फ करिए, ताकि उस बच्चे को ज्यादा सज्ड़ हिल्फ सके, तो मेरी परियास है, नी मेरी टीम सुरू दीजrek लगी हु सके आप एक गाना मेरे तरफ से लिजी फिरी पट उपएसे उस बच्छे के लिए करिए ताकि उस बच्छे का ज्यादा से ज्यादा मदद हो सके हमारा तो दस मिलट का मेहनत है लेकि मुझे लगता है कि उसकी जीवन बहुत बड़े हैं तो और मेडिया पर भारे जितने इसे म और ताकि लोगों तक यह चीजे पहुँच जाए और कुछ मदद हो सके सबसके हाथ और हम सब गाता ही तो बनता है हम इतने सारे लोग हैं और हम चाहें तो क्या एक बच्छा नहीं बच सकता है एक एक रुप्य अदान अगर पुरी बिहार करेगी तो साइद उस बच्छे क जीवन के लिए बहुत हो जाएगा तो मैं चाहता हूँ कि पुरी बिहार ये नहीं जहां भी लोग योपी बिहार धर खंड मैं जहां भी मेरे अपने संपर के लोग हैं जो कबेबल हैं जो कबेबल नहीं भी हैं जो 100 रुप्य का ही जंता है उनकी मैं उनसे भी कर और उस बसे को